Hello and welcome to Indian life in Saudi Arabia. Hope you all are absolutely fine. अगर आपने हमारा पिछला वीडियो देखा हुआ है तो आपको पता होगा कि हम हैं Hyderabad India में और ये है राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट और हम जा रहे हैं Hyderabad to Riyadh Saudi Arab. ये है Saudia flight और चलिए Saudia flight के अंदर चलते हैं। डायरेक्ट फ़्लाइट है ये Riyadh तक का और यहाँ पर Saudia flight के अंदर क्या क्या है, कहाँ कहाँ क्या चीज़ें हैं, क्या फैसिलिटीज़ मिलती है, सर्विसेज मिलते हैं, सारा कुछ इस वीडियो में बताने वाली हूँ डिटेल में, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। फ़्लाइट के एंट्रेंस पर टिकट शो करने के बाद हमें अंदर आने दिया जाता है और टिकट में लिखे हुए अपने सीट नंबर के अकॉर्डिंग ही हमें अपने सीट पर बैठना होता है। ये देखिए, हर सीट के सामने इस तरीके से सेफ्टी गाइडलाइंस इंस्ट्रक्शंस पैम्पलेट रखे हुए होते हैं विथ इमेजेस, तो इसमें से देख सकते हैं कि कैसे क्या करना है। इसके साथ ही इसमें रखे हुए होते हैं ईयरफोन्स, तो अगर स्क्रीन है तो ईयरफोन्स के थ्रू जो है आ, कुछ सॉन्ग्स वगैरह सुनना हो तो वो सुन सकते हैं। और इसे ओपन करने से ये डेस्क बन जाता है। यहाँ पर जो स्नैक्स देते हैं, फूड देते हैं, उसे रख कर खा सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं होती है। और यहाँ पर गुड्डू को ही इसे क्लोज़ करना है। ये देखिए, ये सीट के ऊपर ना इस एरिया में स्क्रीन्स होते हैं नॉर्मली, लेकिन इस फ़्लाइट में स्क्रीन नहीं दिया गया है। लेकिन क्यूआर कोड्स है हर सीट पर, जिसे स्कैन करके अपने फ़ोन पर फ़्लाइट के वाईफाई से कनेक्ट करके वीडियोस जो भी देखना हो, म्यूज़िक सुनना हो तो आ, देख सकते हैं। और ये ऊपर है कॉमन स्क्रीन्स, जो भी इंस्ट्रक्शंस होगा तो उस कॉमन स्क्रीन में देख सकते हैं। इकॉनमी क्लास का ये एरिया है। Saudia airlines की ये ज़्यादा बड़ी फ़्लाइट नहीं है। बड़े फ़्लाइट्स में विंडोज़ के साइड थ्री थ्री सीट्स होते हैं। और ये देखिए, यहाँ पर एयर होस्टेस जो है सारे जो ऊपर हैंड कैरी वगैरह रखते हैं उसे क्लोज़ कर देना होता है। और सबसे पहले हमें यहाँ पर रिफ़्रेशमेंट के लिए टिश्यूज़ वगैरह दिए जा रहे हैं और ईयरफोन अलग से फिर से दिया गया है। किसी को अगर पानी वानी चाहिए तो अलग से बोलने पर पानी भी लाकर देते हैं। और ये देखिए, ईयरफोन का यूज़ हम यहाँ पर कर सकते हैं। सीट सीट के हैंडल में साइड में इस तरीके से जो है गाने वगैरह सुनने के लिए सिर्फ ऑडियो सुन सकते हैं, स्क्रीन नहीं है तो वीडियो नहीं देख सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि क्यूआर कोड को स्कैन करके अपने फ़ोन पर यहाँ के Videos वगैरह देखना हो, मूवीज़ देखना हो तो वो सब देख सकते हैं।
फ़्लाइट में जितने भी किड्स हैं उनको एयर होस्टेस आकर एयरलाइन की तरफ से ऐसे गिफ्ट्स दे रहे हैं, जिससे कि बच्चों का मन बना रहे और वो लोग मतलब इसी में ही बिज़ी रहें। Saudi Arab से India भी हम इसी एयरलाइन में आए थे, तो तब भी गुड्डू को सेम यही गिफ्ट मिला था और अब भी यही मिल गया अगेन। और ये देखिए, ये विंडो है और इसका जो है लिड है, इस तो इस तरीके से हमें बंद कर देना होता है। अगर ओपन करना हो तो ओपन कर सकते हैं।
लेकिन टेक ऑफ्स और लैंडिंग्स के टाइम पर स्पेशली जो है सभी को आकर ये विंडोज़ जो है क्लोज़ कर देने के लिए बोलते हैं, तो उस टाइम पर हमें विंडोज़ को क्लोज़ कर देना होता है। और ये देखिए यहाँ पर स्क्रीन में जो है जो सेफ्टी मेजर्स थे जिस जो हमारे वहाँ पे मैंने आपको बताया था पैम्पलेट में था, वही जो स्क्रीन पर चल रहा है। और अब फ़्लाइट के टेक ऑफ का टाइम होने लगा है, तो एयर होस्टेस आके सभी के सीट बेल्ट्स चेक कर रहे हैं कि सभी ने अपना सीट बेल्ट्स लगाया हुआ है या नहीं, और जो भी एक्स्ट्रा सामान है किसी का तो इस तरीके से ऊपर रख देते हैं और सब कुछ पैक कर देते हैं। इसके साथ ही आप ये देखिए फ़्लाइट जो है धीरे धीरे चलने लगी है और वो रहा Hyderabad का एयरपोर्ट। यहाँ पर लिखा हुआ है हिंदी में राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। गुड्डू के बैग से निकला है ये छोटी सी प्यारी सी बुक, तो इसमें जो है गुड्डू अपना कुछ स्केच करना हो तो कर सकता है। और ये मैजिक स्लेट जैसे कि उस तरीके से है जो स्केच करने के बाद फिर अगेन वो इरेज हो जाता है, फिर अगेन इसको स्केच कर सकते हैं। तो इसी में ही लगे रहेंगे बच्चे, सही है, मतलब कि इनको भी करने के लिए कुछ दिया जाता है तो ये लोग भी अपना इनका मन लगा हुआ रहता है। और गुड्डू को ये पसंद आ गया है, बोल रहा है गुड है, अच्छा है, उसे पसंद आया है। Saudia airlines डायरेक्ट फ़्लाइट है Hyderabad to Riyadh. इसके अलावा कनेक्टिंग फ़्लाइट्स भी होते हैं Saudi Arab जाने के लिए, जैसे कि Kuwait, Abu Dhabi, Dubai, Yemen, Oman में रुक कर कनेक्टिंग फ़्लाइट भी मिल जाती है। और ये देखिए हमारी फ़्लाइट जो है अभी है हवा में, टेक ऑफ हो चुका है सेफली। और टेक ऑफ के बाद सीट बेल्ट्स निकाल देना हो तो निकाल दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए Hyderabad का नज़ारा कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अभी ज़्यादा ऊपर तक नहीं गए हैं। और यहाँ पर देखिए और ज़्यादा जो है घर वो सब छोटे-छोटे हो गए हैं क्योंकि फ़्लाइट्स और ऊपर चली गई है। और यहाँ पर हम पहुँच गए हैं पूरे आसमान में। तो हर एक मतलब कि थोड़ी-थोड़ी देर का देर के बाद का जो व्यू है वो मैं यहाँ पर कैप्चर कर रही हूँ। जो एकदम नीचे था फ़्लाइट, फिर थोड़ा सा ऊपर हुआ और इसके बाद अभी देखिए पूरा मतलब एकदम बादलों के ऊपर आ गए हैं। अभी शाम का समय है तो फिर सूरज मतलब पूरी तरह से ढला नहीं है, तो थोड़ी-थोड़ी रोशनी आ रही है और बादल भी हमें इस तरीके से प्यारे से दिख रहे हैं। और मतलब जो रियल में देख रहे हैं ना वो व्यू जो है बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ से, तो क्लियरली दिख रहा है। रात का जब टाइम होता है फ़्लाइट में तो इतना अच्छा व्यू हमें देखने को नहीं मिलता है, पूरा अंधेरा ही होता है। यहाँ पर देखिए बादल कितने क्लियर दिख रहे हैं। अभी हमें यहाँ पर ब्लैंकेट दिया गया है। तो Saudi Arab और India के बीच में जो टाइम डिफरेंस है वो ढाई घंटे का टाइम डिफरेंस है, यानी कि अगर अभी India में पाँच बज रहे होंगे तो Saudi Arab में बज रहे होंगे साढ़े सात, यानी कि ढाई घंटे का डिफरेंस होता है। और ब्लैंकेट के बाद यहाँ पर पिलो भी दे रहे हैं, तो नेक पिलो अगर को, को नहीं लाते हैं, नहीं भूल गए हो तो प्रॉब्लम नहीं है, पिलोज़ दे देते हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, आराम से रेस्ट करना हो तो रेस्ट कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।
और चलिए अब Saudia airlines के टॉयलेट के बारे में आपको जानकारी दे देते हैं। तो बहुत ही छोटा सा कॉम्पैक्ट सा टॉयलेट होता है हर फ्लाइट में। और ये देखिए इस तरीके से नॉब दिया हुआ है, तो कुछ हैंग वगैरह करना हो तो हैंग कर सकते हैं। नो स्मोकिंग का जो है यहाँ पर लिखा हुआ है कि स्मोक वगैरह नहीं कर सकते हैं, फ़ोन में बात वगैरह करना हो तो नहीं कर सकते हैं। और ये देखिए ये है लॉक करने के लिए, तो लॉक करना बिल्कुल मत भूलिए। और यहाँ पर है ये टिश्यू का है, तो टिश्यूज़ यहाँ से ले सकते हैं। तो जैसे कि नॉर्मल टॉयलेट्स में होता है वैसा ही होता है, सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल हो जाता है। और ये देखिए अगर छोटे बच्चे हैं, इन्फेंट्स हैं, यानी कि कुछ डायपर वगैरह चेंज करना हो बच्चों के, तो इस तरीके से ये ओपन करके बच्चों को लेटा कर डायपर चेंज वगैरह करना हो कर सकते हैं। और ये नीचे जो है कमोड है, और इसमें जो है पानी का जो मतलब कि फ्लश नहीं होता है, वैसे होज़ होता है, लेकिन जो है वैक्यूम से ये काम करता है। एक और नॉब था वहाँ पर। और ये देखिए यहाँ पर इसके अलावा कुछ और टिश्यूज़ हैं, मिरर है सामने, तो ये कुछ एक्स्ट्रा टिश्यूज़ हैं। ये जो है डस्टबिन है, तो इसको पुश करके जो वेस्टेज है, टिश्यूज़ है, इसके अंदर डाल सकते हैं। ये रहा सिंक, जैसे कि नॉर्मली होता है। गर्म और ठंडे पानी के बटन्स है, टैब है, तो इसके अकॉर्डिंगली पानी आ जाता है। तो हाँ, कुछ मतलब यूज़ करना हो तो यूज़ कर सकते हैं। तो और रेड और ब्लू इस तरीके से हमें समझ में आ जाता है कि गर्म और ठंडा पानी है। और ये देखिए यहाँ पर एक्स्ट्रा कुछ टिश्यूज़ वगैरह हैं। बहुत ही छोटा सा है, लेकिन हर एक चीज़ जो है यहाँ पर वॉशरूम में अवेलेबल हो जाती है।
वैक्यूम फ्लश के लिए ये कमोड के साइड में ही ये बटन दिया गया है, इसे ही प्रेस करना होता है। तो ये था छोटा सा फ़्लाइट का टॉयलेट। और अब देखिए यहाँ पर जूस सर्व कर रहे हैं। सबसे पहला जो ये ड्रिंक होता है, तो ऑप्शंस होते हैं ऑरेंज जूस, पाइनएप्पल जूस या फिर एप्पल जूस, इस तरीके से जो भी पसंद हो वो ले सकते हैं। कुछ कुछ फ़्लाइट्स में ना जैसे कि अल्कोहल भी सर्व करते हैं, लेकिन ये Saudia flight है, यहाँ पर जूस मिलेगा। तो गुड्डू ने लिया हुआ है मैंगो जूस और मैंने लिया था एप्पल जूस। और इसके कुछ समय के बाद खाना सर्व करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर वेज और नॉन वेज दोनों का ही ऑप्शन होता है। हमने एक वेज लिया, एक नॉन वेज लिया, तो जिससे कि ना जो यहाँ पर फूड आता है तो किसमें वेज में क्या होता है, नॉन वेज में क्या होता है, दोनों ही चीज़ें आपको बता सकें। वेजिटेरियन मील में है ये मिक्स्ड वेजिटेरियन करी, इसके साथ ये है पराठा, राइस है और पालक पनीर दिया हुआ है, और ये जो पिकल है था उसमें, और बाकी ये स्वीट वगैरह जो है ना ये कॉमन है वेज और नॉन वेज दोनों में। और नॉन वेज में देखिए ये मिल रहा है यहाँ पे चिकन बिरयानी इस टाइप की है, और सेम जो पराठा था एक पराठा है, ये खीर है, चावल की खीर दिया हुआ है इन्होंने, और ये पोटैटो फ्राई है, साथ में जो अचार और पानी वगैरह है।
खाना खाने के बाद हम थोड़ी देर सो गए थे और ये देखिए अब हम उठे हैं और बिल्कुल हम पहुंच गए हैं Riyadh. ये देखिए रात हो चुका है, आठ बज गए हैं और यहाँ पर कुछ इस तरीके से दिख रहा है Riyadh. बहुत ही ऊपर है फ़्लाइट अभी भी, इसलिए बहुत ही मतलब कि लाइट्स ही दिख रहे हैं, बिल्कुल छोटे-छोटे दिख रहे हैं रोड्स और घर वगैरह। जब हम थोड़ा नीचे की तरफ जाएंगे तब और थोड़ा सा जो ये व्यू है ना क्लियर होता जाएगा। ये जो येलो वाला दिख रहा है ये सारे रास्ते हैं जो लंबे वाले हैं ना, ये सारे जो है रोड्स हैं। बस अब हमारी फ़्लाइट हो गई है लैंड, अब हम उतर जाएंगे, मतलब कि फ़्लाइट भी रुक गई है। सारे पैसेंजर्स जो है वन बाय वन फ़्लाइट से निकल रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर गुड्डू ने अपना फ्रेंड भी बना लिया था फ़्लाइट में, तो उसी के साथ ही वो जा रहा है। India में गर्मी अभी स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन Saudi Arab में अभी तक आ, India वाली जैसी गर्मी यहाँ पर स्टार्ट नहीं हुई है। आ, वैसे जब यहाँ पर पीक टाइम होता है तो India से भी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, लेकिन एट प्रेजेंट अभी भी मौसम जो है थोड़ा-थोड़ा ठंडा सा ही है। फ़्लाइट से उतरने के बाद हमें फिर से इमिग्रेशन प्रोसेस के लिए यहाँ पर जाना है। पासपोर्ट पर एंट्री का stamp, documents check, security check और बायोमेट्रिक इम्प्रेशंस के बाद अब हम यहाँ पर अपना लगेज लेने आए हैं। तो वन बाय वन हमारा जो लगेज है वो यहाँ पर कन्वेयर बेल्ट में आ रहा है और हम वहाँ वहाँ कलेक्ट करते जा रहे हैं। अगर Saudi Arab पहली बार आ रहे हो या फिर सामान लगेज ऐसे कलेक्ट करने में दिक्कत हो रही हो या फिर किसी भी तरीके की गाइडेंस चाहिए, हेल्प चाहिए हो तो यहाँ पर कुली भी अवेलेबल हो जाते हैं। हिंदी में भी बात करते हैं तो कुली हायर करना हो तो वो भी हायर कर सकते हैं। मुझे किसी ने कमेंट किया था, आ, उनकी क्वेरी ये थी कि एयरपोर्ट में जो अलबैक है आ, उसका प्राइस क्या है, यानी कि आ, क्या यहाँ पर एयरपोर्ट में महंगा मिलता है जो कि आउटसाइड से कंपेयर करें तो। तो आपको बता दूं कि जो Riyadh में या फिर Saudi Arab में जो भी प्राइस है अलबैक का, सेम प्राइस ही एयरपोर्ट्स में भी है। तो जितने भी एयरपोर्ट में अलबैक के आउटलेट्स हैं उनमें जो है सेम प्राइस ही मिलता है जो कि प्राइस बाहर मिलता है। और ये देखिए हम बिल्कुल यहाँ पर बाहर आ गए हैं एयरपोर्ट के। अब हम जो है टैक्सी हायर करेंगे और अपने जाएंगे घर। ऐप के थ्रू टैक्सी बुक करवाना हो तो करवा सकते हैं। इसके अलावा बाहर भी कई सारे टैक्सीज अवेलेबल हो जाते हैं इजीली, तो जो भी कन्वीनियंट लगे उसे ऑप्ट कर सकते हैं। तो ये थी हमारी जर्नी, हमारा सफ़र Hyderabad से Riyadh तक का Saudia flight में। I hope कि आपको Saudia flight के बारे में आ, सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में दे दी हो। अगर स्टिल आपके मन में कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को मैं यहाँ पर एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy. Thank you so much for watching.